हिमाचल प्रदेश में इसी साल के अंत में विधानसभा के चुनाव प्रस्तावित हैं। इन चुनावों को लेकर नेताओं में राजनीतिक शहमात का खेल ज़ोर शोर से चल रहा है। इसी बीच पाठक और दर्शक वर्ग हिमाचल प्रदेश की राजनीतिक अतीत से भी रूबरू होना चाहते हैं। इसी कड़ी में यह जो मुख्यमंत्री हैं सीरीज के अंतर्गत हम हिमाचल प्रदेश के तमाम मुख्यमंत्रियों के बारे में आपको विस्तार से जानकारी देंगे। इस सीरीज की पहली कड़ी में हम आपको बताएंगे कि हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री यशवंत सिंह परमार की कहानी। जी हाँ, उनकी कहानी के बारे में बताते हैं। यशवंत सिंह परमार को हिमाचल प्रदेश का निर्माता भी कहा जाता है। करीब दो दशक तक जज की नौकरी करने के बाद यशवंत सिंह परमार स्वतंत्रता आंदोलन में कूदे और उसके बाद राजनीति में सक्रिय हो गए। अपने मुख्यमंत्री के कार्यकाल में यशवंत सिंह ने हिमाचल प्रदेश के विकास को लेकर एक खाका खींचा और उन्हीं के प्रयासों की बदौलत हिमाचल प्रदेश तरक्की की पटरी पर आने में सफल हुआ। यशवंत सिंह परमार का जन्म 4 अगस्त 1980 को हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिला के चनालग गांव में हुआ। यशवंत सिंह परमार ने साल 1928 में बी ऑनर्स किया। इसके बाद उन्होंने लखनऊ सीएम में और एलएलबी की डिग्री हासिल की। साल 1944 में समाजशास्त्र में पीएचडी की उपाधि ग्रहण की। साल उन्नीस सौ उनतीस से 1930 तक वो थियोसोफिकल सोसाइटी के सदस्य रहे। डॉक्टर यशवंत सिंह परमार ने सिरमौर रियासत में 11 वर्षों तक सब जज के रूप में काम किया। 1930 से उन्नीस तक उन्होंने सेशन न्यायाधीश के रूप में अपनी सेवाएं दी। नौकरी की परवाह किए बिना उन्होंने त्याग पत्र दे दिया और सुकेत सत्याग्रह प्रजामंडल से जुड़ गए। परमार के प्रयासों से ही सत्याग्रह आंदोलन सफल हो पाया था। 1943 से 1946 तक के सिरमौर एसोसिएशन के सचिव रहे। 1946 से उन्नीस तक हिमाचल हिल स्टेट काउंसिल के प्रधान पद पर काम करते हुए हिमाचल में टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए अनेक कदम उठाए। परमार के प्रयासों से ही हिमाचल प्रदेश अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। 15 अप्रैल 1948 को 30 रियासतों के विलय के बाद हिमाचल राज्य बन पाया और 25 जनवरी 1971 को हिमाचल को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। 1948 से उन्नीस सौ बावन तक हिमाचल प्रदेश एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर रहे। 1948 से उन्नीस तक हिमाचल कांग्रेस कमेटी के प्रधान रहे। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन तक हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। उन्नीस सौ सत्तावन में सांसद बने और उन्नीस से 24 जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर तक सबसे लंबे अरसे तक लगातार हिमाचल के मुख्यमंत्री के रूप में काम करने का अवसर उन्हें मिला। यशवंत सिंह परमार एक राजनेता के साथ साथ अच्छे लेखक भी थे। उन्होंने शोध पर आधारित एक पुस्तक लिखी और विशेष बात यह है कि यशवंत सिंह ने हिमाचल प्रदेश को अस्तित्व में लाने तथा विकास की आधारशिला रखने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। लगभग तीन दशकों तक कुशल प्रशासक के रूप में जन जन की भावनाओं को समझते हुए उन्होंने प्रगति के पथ पर चलते हुए हिमाचल प्रदेश के विकास के लिए कई योजनाएं बनाई। उन्होंने अपना सारा जीवन प्रदेश की जनता को समर्पित कर दिया। अगर तथ्यों की बात करें तो यशवंत सिंह परमार पहली बार 24 मार्च उन्नीस सौ बावन को हिमाचल के मुख्यमंत्री बने और 31 अक्टूबर उन्नीस तक इस पद पर रहे। दूसरी बार यशवंत सिंह परमार 1 जुलाई उन्नीस को सीएम बने और 28 जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर तक इसी पद पर रहे। अगर हम यशवंत सिंह परमार की निजी जिंदगी की बात करें तो उन्होंने दो विवाह किए। पहली पत्नी चंद्रावती थी, जिनकी जल्दी ही मौत हो गई थी। चंद्रावती से उन्हें चार बेटे हुए। यशवंत सिंह परमार ने दूसरी शादी सत्यवती रानी से की। सत्यवती से उन्हें दो बेटियां हुई। 2 मई 1981 को हिमाचल प्रदेश के निर्माता यशवंत सिंह परमार का निधन हो गया। तो यह जो मुख्यमंत्री सीरीज के अंतर्गत आज हमने आपको जानकारी दी है हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री यशवंत सिंह परमार के बारे में, अगले वीडियो में किसी और मुख्यमंत्री की कहानी से आपको अवगत कराएंगे। आप देखते रहिए N1Live. अगर आप यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। धन्यवाद।